हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं meethechawal, जो बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और ख़ास करके यह बच्चों को बहुत पसंद। meethechawal बनाने के लिए हमें जो सामग्री लगेगी उसमें सबसे पहले किशमिश थोड़े से चाहिए, कुछ कटे हुए काजू और बादाम चाहिए, 100 ग्राम के लगभग गुड़ चाहिए। आप अपने पसंद के अनुसार जैसा मीठा चाहिए वैसा गुड़ ले सकते हैं। अब हम meethechawal बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक पैन गरम करें और उसमें 1 टेबलस्पून घी डालें। घी गरम होने के बाद उसमें हम कटे हुए काजू और बादाम डालें और उन्हें अच्छी तरह से भूनें। काजू और बादाम अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब इसमें हम 1 कटोरी धुला हुआ चावल डालेंगे, जिसे हमने पहले से भिगो के रख दिया था। हमने 1 कटोरी चावल लिया था, उसी कटोरी से अब इसमें हम 3 कटोरी के लगभग पानी डाल देंगे। अब इसमें हम किशमिश डालेंगे। पानी डालने के बाद इसमें हम गुड़ मिलाएंगे और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें गुड़ डालें और उसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब हमारे गुड़ और सारे ड्राई फ्रूट अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तेज़ आंच पर इसको मुलायम होने तक पकाएं। हमारे meethechawal की रेसिपी तैयार हो गई, जो खाने में बहुत ही टेस्टी।